हेलो नमस्कार जी, आप सभी का YouTube channel education knowledge TV पे हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? जी हां, अभी अभी सरकार ने बहुत ही ज़बरदस्त फैसला लिया है। आज हो चुकी है 12 जनवरी 2024 और आज रात से किस प्रकार से गरीब परिवार होने वाले हैं मालामाल। जी हाँ, लखपति दीदी योजना भी आज से ही लागू की जा रही है, जिसमें महिलाओं को हर महीने दस हज़ार रुपये तक का लाभ व एक लाख रुपए भी आपको किस प्रकार से इस योजना के माध्यम से मिलेंगे, ये भी आपको मैं बताऊंगा। वीडियो का अंत तक देखें। उसके साथ साथ पांच और बड़ी घोषणाएं मोदी सरकार ने की है गरीब परिवारों के लिए, ये भी आप इसी वीडियो के माध्यम से जानेंगे। वीडियो का अंत तक देखें, वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को करेंगे सब्सक्राइब, अपने गांव, शहर, राज्य का नाम लिखेंगे, कहां से वीडियो देख रहे हैं। आप सभी को मैं बता दूं, लगातार मोदी सरकार जी हाँ प्रयास कर रही है कि गरीब महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाया जाए। आपको मैं बता दूं, बहुत सी ऐसी योजनाएं हैं जो कि BPL राशन कार्ड पर भी मोदी सरकार लेके आई है और BPL राशन कार्ड के जरिए गरीब परिवारों को आगे यानी कि ऊंचा उठाने का प्रयास किया जा रहा है। उसके साथ साथ प्रत्येक गरीब परिवार को फ्री में मकान भी उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। बहुत से ऐसे राज्य हैं, गांव हैं जहां पर अभी भी मकान योजना नहीं पहुंच पाई थी। आपको मैं बता दूं, आज रात से आपको क्या-क्या इन्फॉर्मेशन अभी-अभी आई हुई है, क्या-क्या घोषणाएं की गई है जिससे आपको फ़ायदा मिले। सबसे पहले हम बात करेंगे लखपति दीदी योजना 2024 की। जी हाँ, मोदी सरकार ने 23 दिसंबर 2023 को ये जो योजना है इसको लॉन्च कर दिया है। लखपति दीदी योजना के तहत हर उस महिला को अब स्वयं सहायता समूह के माध्यम से हर महीने दस हज़ार रुपये तक का लाभ मोदी सरकार दे रही है। वह आपको एक साल में एक लाख रुपए तक का लाभ आपको दिया जाएगा। यानी कि प्रत्येक वो महिला जो कि स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हुई है या जुड़ना चाहती है वो लखपति होगी भाई, अपने आप को लखपति समझे, यानी कि एक लाख रुपए तक वो वो वहाँ से जो पैसा है वो उठा सकती है। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, लखपति दीदी योजना के तहत अब महिलाओं को अगर बैंक में पैसे डालती है महिलाएं तो उसको भाई ज़्यादा ब्याज अब बैंक भी देने वाले हैं। जी हाँ, तकरीबन दस रुपये तक यानी कि दस परसेंट तक का जो ब्याज है, सबसे ज़्यादा जो ब्याज है वो अब बैंक उनको देने वाले हैं। उसके साथ साथ हम बात करेंगे अगली जो बड़ी खबर की, राशन कार्ड को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला आज लिया है। आज रात 12 बजे के बाद से ये जो नियम है लागू किया जाने वाला है। प्रत्येक उस राशन कार्ड पर पाँच लाख रुपए मोदी सरकार देने वाली है। जी हाँ, आप सभी को मैं बता दूं, जिस प्रकार से पाँच लाख रुपए तक का पहले इलाज कर करके मोदी सरकार ने आपका किया, इलाज आपका मुफ्त करके एक सपना गरीब परिवार का हुआ करता था कि हमारा जो इलाज है वो फ्री में हो, और पाँच लाख रुपए तक का इलाज मोदी सरकार ने पहले फ्री करके आपका दिया है। आप सभी को मैं बता दूं, आयुष्मान भारत कार्ड के तहत आपका जो इलाज है वो मुफ्त में किया जा रहा है। अब मैं आपको बता दूं, आपका इलाज तो मुफ्त में किया ही जा रहा है। आज रात 12 बजे के बाद से अगर कोई परिवार का सदस्य इलाज के दौरान अगर उसकी मृत्यु हो जाती है, ध्यान दीजिएगा, अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो केंद्र सरकार व राज्य सरकार मिलकर के आपको पाँच लाख रुपए और आपके परिवार की सहानुभूति के लिए अब जो ये फैसला है ये लिया गया है। उस परिवार के दुखों की जो घड़ी है उसमें मोदी सरकार खड़ी है। भाई आपको मैं बता दूं, लगातार प्रयास किए जा रहे थे कि भाई कुछ दयालु जो योजना है वो लागू करें, और बहुत से राज्यों में पहले दयालु जो योजना है वो लागू भी की गई थी, लेकिन बहुत से राज्य ऐसे थे जहाँ पर दयालु योजना लागू नहीं थी। अब आज रात 12 बजे के बाद से इन राज्यों में भी दयालु जो योजना है ये लागू कर दी जाएगी। उसके साथ साथ हम बात करेंगे अगली जो बड़ी खबर की, राशन कार्ड को लेकर ही किए जा रहे थे एक और जो सपना देखा था गरीब परिवारों ने, भाई अपना खुद का पक्का घर होने का सपना गरीब परिवारों ने देखा था, लेकिन किसी भी सरकार ने इन गरीब परिवारों का जो सपना है उसको साकार नहीं किया था। लेकिन आपको मैं बता दूं, मोदी सरकार लगातार प्रयास कर रही है चार राज्य से बढ़ा करके अब पूरे देश भर में, जी हाँ, प्रत्येक गरीब परिवार को ये जो राहत है ये मोदी सरकार देने का काम करेगी। उसके साथ साथ आज रात 12 बजे के बाद से उस प्रत्येक दसवीं और बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों को राहत दी है। जी हाँ, मोदी सरकार आज से बहुत बड़ी घोषणा करने जा रही है। जो भी दसवीं और बारहवीं कक्षा में इस बार पढ़ाई कर रहे हैं 2024 में, जी हाँ, आपको मैं बता दूं, परीक्षाएं देने वाले हैं, उन सभी को राहत देते हुए पचास हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति देने की घोषणा कर दी है। बहुत से ऐसे राज्य हैं जहां पर भाई पहले ये जो छात्रवृत्ति थी ये आपको दस हज़ार से बीस हज़ार रुपये ही दी जाती थी। अब अगर आप दसवीं या फिर बारहवीं कक्षा में अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त करते हैं, आपके परिवार में कोई सदस्य दसवीं बारहवीं में अगर पढ़ाई कर रहा है, अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त करता है, BPL राशन कार्ड उनका बना हुआ है, तो उनको भाई अब पचास हज़ार रुपये तक की जो छात्रवृत्ति है वो केंद्र सरकार राज्य सरकार मिल करके आपके बैंक अकाउंटों में ट्रांसफ़र करेगी, ताकि आप अपने आगे की पढ़ाई जारी रख पाए। उसके साथ साथ अगली जो बड़ी खबर आ रही है इसको भी जानकर आपको बड़ी खुशखबरी आपको महसूस होगी आज रात 12 बजे के बाद से। जी हाँ, आपको मैं बता दूं, जिस प्रकार से पेट्रोल डीजल के जो दाम है लगातार जो प्रयास किए जा रहे थे कि इसके जो दाम है उसकी समीक्षा करें, मोदी सरकार ने पहले भी कहा था कि पेट्रोल डीजल के जो दाम है उनकी समीक्षा की जाएगी, वो आपके जो दाम है उसको घटाया जाएगा। आज रात 12 बजे के बाद से आपको इस पर बड़ा फैसला देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, तकरीबन तकरीबन जी हाँ, तकरीबन तकरीबन आपको इसमें एक एक रुपये से लेकर दस रुपये तक की जो कटौती है वो देखने को मिलेगी। और भाई महंगाई जो है इससे काफ़ी ज़्यादा कम आपको वो भी देखने को मिलेगी। बहुत बहुत सी ऐसी योजनाएं थी भाई जो कि केंद्र सरकार पहले ही लेके आना चाहती थी, लेकिन 2024 में उनको लॉन्च किया करना था। भाई आपको मैं बता दूं तेईस में ही लॉन्च करना था, लेकिन 24 हो चुकी है, इस बार 24 में लॉन्च करने जा रही है। जनवरी का महीना चला हुआ है और भाई अप्रैल से मई में इलेक्शन भी होने वाले हैं लोकसभा के। लोकसभा के चुनाव में भी मोदी सरकार इस बार बम्पर जीत हासिल करने का प्रयास कर रही है। सभी को जी हाँ लुभाने के लिए वह आपको मैं बता दूं प्रयास किए जा रहे हैं। नई नई जो घोषणाएं हैं, नई नई जो वायदे हैं वो मोदी सरकार कर करके देश लुभाऊ जो वायदे हैं वो कर रही है। भाई बहुत सी गारंटी है, गारंटी वाली जो गाड़ियां हैं वो भी गांव-गांव पहुंचाई जा रही है, गांव-गांव, शहर-शहर, जहां पर जो भी सुविधाएं गरीब परिवारों को नहीं मिल पा रही थी वे सभी सुविधाएं गरीब परिवारों को देने के लिए मोदी सरकार लगातार प्रयास कर रही है। वही मैं आपको बता दें, आज रात 12 बजे के बाद से एक और बड़ी खबर आपके सभी साथ शेयर करने वाले हैं। तकरीबन हम आपको बता दें, आज रात 12 बजे के बाद से जिनके पास भी ई श्रम कार्ड बना हुआ है, ध्यान दीजिएगा, सरकार के द्वारा जारी किया गया ई श्रम कार्ड 2021 में ही लॉन्च कर दिया गया था। अब जो ई श्रम कार्ड है, इस ई श्रम के कार्ड के माध्यम से अब आपको अतिरिक्त लाभ भी दिया जाएगा। जो मजदूर है, दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, BPL राशन कार्ड बना हुआ है, ध्यान दीजिएगा, जो दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, BPL राशन कार्ड बना हुआ है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर के रहते हैं। जैसे हम बात करें उत्तर प्रदेश की और वो जाकर के राजस्थान में रहते हैं, जैसे राजस्थान की बात करें तो वो रह करके दिल्ली में रहते हैं, यानी कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जो भी रहते हैं उनको हर महीने एक हज़ार रुपया केंद्र सरकार देने की जो घोषणा है वो कर सकती है। आज रात बारह बजे के बाद से ये जो फैसला है इस पर विचार करने का प्रयास किया जा रहा है। वही भी आपकी भी काफ़ी सारी योजनाएं आती रहेंगी केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की, जिससे आपका फ़ायदा हो। सबसे पहले आपको जानकारी मिल जाए, आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उस वीडियो का लिंक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें भाई, फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर, ताकि सभी को जानकारी पसंद आ सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।